दोस्तो वैशनो देवी बारत के सबसे प्रसिद तीरतिस्थानों में से एक है अधिकतर लोग माता के दर्शन करने के बाद गर वापस चले आते हैं लेकिन कट्रा के आसपास कई ऐसे खुबसूरे टूरे स्पॉर्ट्स हैं जो अपनी प्राकरति, खुबसूर्ती और आध्यात्मे के लिए प्रसिद हैं पर लोगों को इनके बारे में नहीं पता इन इस्थानों पर जाने के लिए वैशनो देवी कट्रा से यातायत के बहुत सारे साधन अपलब्द है इस वीडियो में हम आपको ऐसे ही तीन इस्थानों के पूरी जानकारी दे रहे है नंबर एक पर है शिव खोडी माता वैशनो देवी के दर्शन के बाद कट्रा से 80 किलोमेटर की दूरी पर इस्थित शिव खोडी की गुफा में जाय जा सकता है ये भगवान शिव के प्रमुक पूजनी स्थलों में से एक है ये पवित गुफा डेड़ सौ मीटर लंबी है इस गुफा के अंदर भगवान शिव का चार फीट उचा शिव लेंगे शिव खोडी गुफा तक जाने के लगबग 3-4 किलोमेटर की चड़ाई करने पड़ती है जिन लोगों को पैदल चलने में परिशानी है उनके लिए यहाँ पर खचर की सुवधा भी मौजूद है अगर आप शिव खोडी जाने का प्लान कर रहे हैं तो मौनिंग में जाएं और इवनिंग में वापस आ जाएं और नाइट स्टे कट्रा में ही करें तो अच्छा रहेगा दोस्तों कट्रा से शिव खोडी बाई रोड जाना ही सबसे अच्छा उप्शन रहेगा कट्रा से कई प्राइवेट ओनर्स की शटल बसे चलती हैं जो मॉनिंग में आपको कट्रा से शिवकोडी ले जाएंगी और दर्शन करने के बाद इवनिंग में वापस कट्रा छोड़ देंगी इनका किराया लगबग 200-300 रुपे रहेगा इसके अलावा प्राइवेट टैक्सी या कैब बुक करके भी जा सकते हैं दोस्तो नमबर 2 पे है जम्मू का खुबशूरत इलिस्टेशन पट्नी टॉप पट्नी टॉप इलिस्टेशन जम्मू में एक मात्र जगह है जहां पर आप सर्दियों में बरवबारी देख सकते हैं ताजी हवा लुभावनी सुन्दरता आपको इस इलिस्टेशन का दिवाना बना देगी जिन लोगों को एडवेंचर स्पोर्ट्स पसंद है वो यहां पर ट्रैकिंग, पैराग्लाइडिंग और स्कींग का भी आनंद ले सकते हैं पट्नी टॉप में गुमने के प्रमुकिस्तान है नत्था टॉप, नाग मंदिर, सुद महादेव मंदिर कट्रा से पट्नी टॉप की दूरी 50 किलोमेटर है, आप पट्नी टॉप पहुंचने के लिए कट्रा से बस ले सकते हैं या फिर कट्रा से टैक्सी भुक करके भी यहां पहुंच सकते हैं, टैक्सी का उप्शन अच्छा रहेगा टैक्सी आपसे अप्रॉक्सिमेटली 3000 रुप लेगी, जिसमें इंक्लूड़ेड होगा कट्रा से पट्नी टॉप आना, जाना और वहां पर साइट सिंग नमबर तीन पर है बाबा दंसर बाबा दंसर का यह पवित्र शिव मंदिर हर साल हजारों तीर्थातियों को आकर्शित करता है यह मंदिर कट्रा के करुआ गाउं में स्थित है, शिवरातरी यहां पर बड़े पैमाने पर मनाई जाती है बाबा दंसर कट्रा से सिर्फ बारा किलोमेटर दूर है आप यहां जाने के लिए प्रैवेट कैप यह टैक्सी बुक कर सकते हैं इसके लाबा लुकल ट्रेवल एजेंट्स वारा चलाई जारी बसेस से भी जा सकते हैं इनके चार्जस बिलकुल नॉमिनल रहते हैं बाबा दंसर से कुछ पहले ही नौ देवी मंदिर भी पड़ेगा अगर आपके पास वक्त है तो वहां पर भी माता के दर्शन जरूर करें